हेलो दोस्तो 14 ओक्टोबर को इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के बीच खेला गया मुकाबला जिसमें इंडिया ने पाकिस्तान को करारी सीकस्त दी उसके बाद बाबर आजम की कैप्टेंसी को लेकर सवाल खड़े हो गए हैं पाकिस्तान के कुछ सीनियर प्लेयर्स बाबर आजम को हटा कर शाहीन आफरिदी को कैप्टेंसी से हटाना चाहिए या नहीं कॉमेंट में जरूर बताए क्रिकेट से जुड़ी हर खबर पाने के लिए विडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीज़े